तो दोस्तों, क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो कि अपने पास पड़े हुए रेयर और पुराने सिक्के और नोटों को बेचना चाहते हैं? या फिर आप हैं कॉइन कलेक्टर और आप चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए कुछ नए सिक्के और नोटों को खरीदना? तो पुराने सिक्के और नोटों को बेचने और खरीदने में इंटरेस्टेड उन सभी लोगों के लिए 2020 में फिर से एक मौका आ चुका है। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ जनवरी 2020 में होने वाली कुछ सबसे बड़ी Exhibitions और ऑक्शंस के बारे में, जो कि होने वाली है आप लोगों के ही शहरों में, यानी कि यहाँ पर आप लोग खुद जाकर अपने पुराने सिक्के और नोटों को बेच और खरीद सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आते हैं देश के बड़े बड़े कॉइन कलेक्टर्स और कॉइन डीलर्स, जो कि हमेशा रेयर सिक्के और नोटों की तलाश में ही रहते हैं। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं इंडियन कॉइन और करेंसी से रिलेटेड यूट्यूब का नंबर वन चैनल MasterJi, जहां पर आपको मिलती है हंड्रेड परसेंट सच्ची जानकारियां। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग सब्सक्राइब करके उस घंटी के बटन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आप हमारे साथ आगे भी ऐसे ही जुड़े रहें। और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आप लोगों के लाइक्स और अच्छे कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस बनाते रहने के लिए। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो यहाँ पर जनवरी 2020 में होने वाले सबसे पहले Exhibition की बात करें तो ये Exhibition होने वाला है छत्तीसगढ़ में, और इस Exhibition की डेट रहेगी 3 जनवरी से लेकर 5 जनवरी 2020 तक। तो इस Exhibition का नाम रहेगा Chhattisgarh currency and coin exhibition 2020। वहीं इसका जो पूरा एड्रेस है वो है Gurdwara cultural AC hall near railway station Durg Chhattisgarh. तो इसके अलावा जो दूसरा Exhibition है वो भी इन्हीं डेटों में होने वाला है, यानी कि इसकी भी डेट रहेगी 3 जनवरी से लेकर 5 जनवरी 2020 तक, और ये Exhibition होगा तमिलनाडु के कोयम्बटूर शहर में। तो इस Exhibition का नाम है कॉइन एक्सपो 2020 और इसका जो पूरा एड्रेस है वो है Mayura Mahal, new scheme road, near Gandhi statue signal, Pollachi taluk, Coimbatore. तो इसके बाद जो अगला और बड़ा Exhibition होने वाला है वो होगा नासिक महाराष्ट्र में, जिसकी डेट रहेगी 10 जनवरी से लेकर 12 जनवरी 2020 तक, और इस Exhibition को जो नाम दिया गया है वो है रेयर फेयर 2020। तो नासिक में होने वाले इस तीन दिन के Exhibition की जो खास बातें हैं वो ये है कि इसमें Exhibitions के साथ साथ तीन बड़े ऑक्शंस भी होने वाले हैं, और ये तीनों ऑक्शन है इंपीरियल ऑक्शन, बॉम्बे ऑक्शन और तोड़ी वाला ऑक्शन, जिनकी डेट्स और टाइमिंग भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर आप लोग नए हैं और आप लोगों को नहीं पता है कि ऑक्शन और Exhibition में क्या फर्क होता है, तो यहाँ पर सिंपली मैं आप लोगों को बता दूं कि Exhibition का मतलब होता है प्रदर्शनी, वहीं ऑक्शन का मतलब होता है नीलामी, यानी कि ऐसी बड़ी बड़ी Exhibition के अंदर ही बड़ी बड़ी कंपनियां आती हैं अपने ऑक्शन करवाने के लिए, क्योंकि ऐसी प्रदर्शनियों में देश के बड़े बड़े कॉइन कलेक्टर्स और डीलर्स आते हैं, जिस वजह से ऑक्शन में रखे गए सिक्के और नोटों को भी अच्छे कस्टमर्स मिल जाते हैं, और इस तरह के ऑक्शंस में रेयर सिक्के और नोटों को ही रखा जाता है।
वहीं इस तरह की Exhibitions में आप लोगों को देखने को मिलते हैं अलग अलग स्टॉल्स, जहां पर आप नॉर्मल सिक्के और नोटों को भी बेच और खरीद सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं नासिक में होने वाली इस Exhibition के पूरे एड्रेस की। तो इसका जो पूरा एड्रेस है वो है इंद्रप्रस्थ हॉल, गंगापुर नाका, गंगापुर रोड, नासिक, महाराष्ट्र। तो इसके बाद जो अगला Exhibition होगा वो होगा गुजरात के वडोदरा शहर में। ये Exhibition होने वाला है 17 जनवरी से लेकर 19 जनवरी 2020 तक और इसका नाम रहेगा वडोदरा कॉइन फेयर। तो इसका जो पूरा एड्रेस है वो है new Shagun hall, near Rupam cinema, opposite Amar car, Harani road, Vadodara. तो इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले Exhibition की तरफ। ये होने वाला है महाराष्ट्र के नागपुर शहर में और इस Exhibition की डेट्स की बात करें तो ये होगा 24 जनवरी से लेकर 26 जनवरी 2020 तक और इस Exhibition का नाम रहेगा नागमणि 2020। वहीं इसका पूरा एड्रेस है रामगोपाल महेश्वरी, झांसी रानी स्क्वायर, नागपुर। और इसके अलावा इस महीने का जो लास्ट Exhibition है वो है सलेम कॉइन एक्सपो 2020, जो कि होगा तमिलनाडु के सलेम शहर में। तो इसकी जो डेट रहेगी वो है 24 जनवरी से लेकर 26 जनवरी 2020 तक और इसका जो एड्रेस रहेगा वो है वसावी महल, फर्स्ट आगरा हरम, सलेम, तमिलनाडु। तो ये तो होगा इन सभी Exhibitions की डेट और एड्रेस। लेकिन दोस्तों अगर आप इस तरह की Exhibitions में जा रहे हैं सिर्फ अपने पुराने सिक्के और नोटों को बेचने के लिए, तो आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी कि यहाँ पर आप लोग अपने कॉमन सिक्के और नोटों को लेकर मत जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको कॉमन चीजों के खरीदार नहीं मिलेंगे। वहीं अगर आपके पास कोई रेयर सिक्का या नोट होगा तो इस तरह की चीजें हाथों हाथ बिक जाती हैं। लेकिन दोस्तों अगर कोई कॉमन सिक्का या नोट भी एरर या फैंसी नंबर में है तो ऐसी चीजों के खरीदार भी यहाँ पर आप लोगों को आसानी से मिल जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए कि अगर आपके पास है Mata Vaishno Devi के ऐसे सिक्के, तो नॉर्मली तो ये बहुत ही कॉमन चीज है, इनको कोई भी यहाँ पर आसानी से नहीं खरीदेगा। लेकिन वहीं अगर आपके पास ये सिक्के हो पैकेट्स में, या फिर आपके इसी तरह के सिक्के में हो कोई एरर, या फिर आपके पास हो यही सिक्के यूएनसी और प्रूफ सेट्स में, तब इस तरह के कॉमन वैरायटी के सिक्कों को भी आप लोग अच्छी कीमतों पर बेच पाएंगे। यानी कि कहने का मतलब यही है कि जब तक आपके पुराने सिक्के और नोट रेयर नहीं है या फिर उनमें कोई एरर नहीं है, तो ऐसे सिक्के आप लोग आसानी से नहीं बेच पाएंगे। वहीं इसी तरह से अगर नोटों का एग्जाम्पल दिया जाए तो अगर आपके पास हो कोई नॉर्मल पांच रुपए के ऐसे ट्रैक्टर वाले नोट, तो इनको यहाँ पर कोई भी आसानी से नहीं खरीदेगा। जबकि वहीं इसी तरह के नोट अगर आपके पास हो फैंसी नंबर्स में, या फिर आपके इसी तरह के नोटों में हो कोई एरर, या फिर आपके पास हो इस तरह के नोटों के पूरे पैकेट, तब इस तरह के नोटों को भी आप लोग यहाँ पर आसानी से सेल कर पाएंगे। और एक बात और मैं यहाँ पर जोड़ना चाहूंगा कि पुराने सिक्के और नोटों की कीमतें कंडीशन पर भी बहुत ज्यादा डिपेंड करती हैं। यानी कि अगर आपके पास कोई रेयर सिक्का भी है और उसकी कीमत यूएनसी कंडीशन में कुछ है, वहीं आपका सिक्का है घिसी पिटी कंडीशन में, तो ऐसे में आपको उतनी ही कीमत मिलेगी जितनी उसकी कंडीशन अच्छी होगी। तो I hope कि आप लोगों को आज की इस वीडियो से काफी कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा।
और नीचे कमेंट करके भी हमें ज़रूर बताइएगा कि आपके पास कौन कौन से रेयर सिक्के और नोट हैं। और इसी तरह से हमारे साथ आगे भी जुड़े रहने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके उस घंटी के बटन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आज की हमारी इस वीडियो में इतना ही और आप सभी लोगों का इस वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।